रूपाली गांगुली और गौरफ खन्ना के शो अनुपमा में ड्रामा खत्म होने का नाम ही नहीं ली रहा अभी-अभी अनुज और अनुपमा का मिलन हुआ और अब आध्या के प्रिया बनने के बाद की कहानी शुरू हो गई है आने वाले एपिसोड में बहुत जल्द आध्या के एमदाबाद आने और प्रिया बनने की कहानी रिवील होगी इसके साथ ही बापुजी वनराज और इंद्रा की वज़े से नया ड्रामा शुरू हो जाएगा जब मीनू एहमदाबाद आई थी तो बापुजी एहमदाबाद में नहीं थे इसलिए दोनों की मुलाकात नहीं हो पए लेकिन अब जब बापुजी वापिस आ गए है तो ऐसे में आने वाले एपिसोड में बापुजी और मीनू की मुलाकात वला सीन दिखाया जाएगा रिपोर्ट के मुताविक मीनू अपने नाना से मिलकर एमोशनल हो जाएगी वहीं सागर बापुजी को अपने मीनू के बारे में सब कुछ सच बताएगा कुछ दिन पहले ही इंदरा का बेटा आशा भवन आया था और इंदरा को अपने साथ ले गया लेकिन आने वाले एपिसोड में दिखाया जाएगा कि इंदरा का बेटा उसे मारने के लिए सड़क पर छोड़ जाएगा जब अनुपमा इंदरा की हालत देखेगी तब वो हैरान रे जाएगी वो इंदरा को अपने साथ आशा भवन लेकर वापिस आजाएगी और उनकी देखबाल जर्ख करने लगेगी जब अनुपमा को पता लगेगा कि इंदरा के बेटे ने उनके साथ क्या क्या किया तब वो न्याए के लड़ाई शुरू करतेगी इन सब के बीच ही अनुपमा अपने और आशा भवन के लिए एक नई शुरूवात करेगी दरसर अनुपमा का कॉलिज कैंटीन के लिए खाना बनाने का कॉंटेक्ट तो मिल गया लेकिन अनुपमा इतने से खुश नहीं है वो अपना खुद का खाने का ठेला शुरू करेंगी अनुपमा और अनुच को पता चलेगा कि उनकी बेटी आद्या एहमदा बाद में ही है हाला कि अभी तक अनुपमा को ये नहीं पता था कि वो जिस कॉलिज कैंटीन के लिए खाना बनाती है उसके होडी ही आद्या के फॉस्टर फादर है ऐसे जब अनुपमा को ये पता लगेगा तब वो खूप सारा ड्रामा होगा वन्राज अनुपमा से तंग आ चुका है ऐसे में वो आशा भवन को खत्म करने पर तुला है वो बिल्डर और आशा भवन शुरू करने वाली आशा ताई के बेटे के साथ मिलकर टील करता है अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि जब अनुपमा और बापुजी को वन्राज के प्लान के वारे में पता चलेगा तो क्या होगा लगता है आने वाले एपिसोड में बहुत चल्दी बहुत ज्यादा ड्रामा होने माला है और आपको मिलेगा एंटर्टेन्मेंट का तगडा डोस ऐसी एपडेट्स के लिए देखते रहे है निउस बर इंडिया